इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। torglip m पचास बटा पाँच सौ टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है जो टाइप दो डायबिटीज मेलिटस के लोगों में हाई शुगर लेवल के स्तर को नियंत्रित करता है। यह मधुमेह की गंभीर जटिलताओं जैसे कि गुर्दे की क्षति और अंधापन को रोकने में मदद करता है और दिल का दौरा या स्ट्रोक होने की संभावना को भी कम कर सकता है। torglip m पचास बटा पाँच सौ टैबलेट को अकेले या डायबिटीज की अन्य दवाओं के साथ दिया जा सकता है। सभी डायबिटीज दवाएं स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम के साथ इस्तेमाल करने पर अच्छी तरह से काम करती हैं। आपको जो Dose दी जाएगी वो आपकी कंडीशन, ब्लड शुगर लेवल और आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य दवाओं पर निर्भर करेगी। इसे भोजन के साथ लेने से पेट की खराबी की संभावना कम होती है। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से हर दिन एक तय समय पर ही लेना चाहिए और जब तक डॉक्टर सलाह न दे तब तक इसे लेना बंद नहीं करना चाहिए। यह आपके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करता है और भविष्य में होने वाली गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है। इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े दिशानिर्देशों का गंभीरता से पालन करें। आपकी जीवनशैली डायबिटीज को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। डायरिया, दस्त, मिचली आना, उल्टी, पेट खराब होना, सिर दर्द और गले में खराश आदि इस दवा से होने वाले आम साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर आप इंसुलिन या सल्फोनिल्यूरिया जैसी डायबिटीज की अन्य दवाएं भी ले रहे हैं तो संभव है कि साइड इफ़ेक्ट के रूप में blood sugar level low, hypoglycaemia हो जाए। इसलिए आपको जानना होगा कि इसे कैसे पहचानना है और इससे कैसे निपटना है। यह दवा सभी के लिए उपयुक्त नहीं है। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को यह बताना चाहिए कि क्या आपको कभी किडनी, लीवर या हृदय रोग, अग्न्याशय की समस्या है या यदि आप बहुत अधिक शराब पीते हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इस दवा के असर को प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए आप जो भी दवाएं पहले से ले रहे हैं उसके बारे में डॉक्टर को बताएं जिससे आप सुनिश्चित हो सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है। आपको शराब पीने से परहेज करना चाहिए क्योंकि यह ब्लड ग्लूकोज को कम करता है। आपके डॉक्टर इलाज शुरू करने से पहले और इलाज के दौरान आपके किडनी फंक्शन और ब्लड शुगर के लेवल की जांच करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।